हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ Naira kurti. Naira kurti बनाने के लिए मैंने साड़ी ली है और इस साड़ी से मैं बहुत ही सुंदर कुर्ती बनाने जा रही हूँ। तो पहले हम आ, कटिंग करेंगे टॉप पीस की। तो फैब्रिक को फोल्ड करके मैंने एक पीस कट किया है, लेंथ लेनी है। लेंथ के अकॉर्डिंग फैब्रिक को हम फोल्ड करके रखेंगे। तो मैं टॉप पीस तैयार करूँगी सत्रह इंच का, तो मैं इसे अठारह इंच तक ऐसे फोल्ड करूँगी और यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक की तरफ से हम इसे कट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने टॉप के लिए एक पीस कट किया है, ये टू लेयर में है। अब इसे हम फोर लेयर में फोल्ड करेंगे। तो मैंने इस पीस को फोर लेयर में फोल्ड किया है। ये फैब्रिक की बंद साइड है, ये खुली साइड है और ये लंबाई है, ये चौड़ाई है। तो लेंथ एक बार और लेंथ देख लेते हैं। तो टॉप पीस हम सत्रह इंच का तैयार करेंगे, लेंथ हमें अठारह इंच लेनी है। अठारह इंच में मार्क करके लाइन ड्रॉ करनी है और बंद साइड की तरफ इंच टेप रखना है। शोल्डर सात इंच रखेंगे। तो यहाँ पे हमें सात इंच पे मार्क करना है। आर्म होल्स की लेंथ भी सात इंच ही लेनी है और इस लाइन को खुली साइड की तरफ ड्रॉ करना है। कुर्ती साइज है चालीस, तो फोर्थ हुआ दस इंच, डेढ़ इंच फैब्रिक मार्जिन के लिए ऐड करेंगे। कमर मेजरमेंट है छत्तीस इंच, फोर्थ हुआ नौ इंच, डेढ़ इंच फैब्रिक मार्जिन के लिए ऐड करेंगे और फिर मार्क करते हुए लाइन ड्रॉ करनी है। आर्म होल्स की गोलाई के लिए डेढ़ इंच तक तिरछी लाइन ड्रॉ करनी है और गोलाई करनी है। और गले की चौड़ाई यहाँ पे मैं साढ़े तीन इंच रखूँगी। लेंथ चार इंच लेनी है, बॉक्स बनाना है, डेढ़ इंच पर गोलाई करनी है। शोल्डर हाफ इंच डाउन करेंगे और फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग के लिए इसी लाइन से हाफ इंच की दूरी पर दूसरी लाइन ऐसे ड्रॉ करेंगे। ये फ्रंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग है। पहले हम दोनों गले साथ में कट करेंगे, फिर शोल्डर की तरफ से कटिंग करनी है बैक आर्म होल्स की और फिर हम इसे साइड से कट करेंगे। एक पीस को अलग करना है, बैक पीस को, फ्रंट पीस को अच्छे से फोल्ड करेंगे। फ्रंट आर्म होल्स की कटिंग करनी है। तो यहाँ पे मैंने कुर्ती के लिए ये दो टॉप पीस कट किए हैं और अब लाइनिंग के लिए भी हम सेम ऐसे ही कटिंग करेंगे। यदि लाइनिंग आप अलग से कट करना चाहती हैं तो कर सकती हैं। मैं लाइनिंग भी साड़ी में से ही कट करूँगी। तो यहाँ पे भी मैंने एक पीस लिया है, इसे हम फोर लेयर में फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर हमें ये पीस रखना है। बराबर में ड्राफ्टिंग करेंगे जैसे ये है और कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लाइनिंग के लिए भी ये टू पीस कट किए हैं। तो इस तरह से टॉप के लिए मैंने ये फोर पीस कट किए हैं। प्लेट्स भरने के लिए जो फैब्रिक ऐड करनी है टॉप पीस में, उसके लिए फैब्रिक कट करनी है। बॉटम पार्ट रखेंगे हम चालीस इंच। तो यहाँ पे हम चालीस इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से हम इसे कट कर लेंगे। तो चालीस इंच चौड़ाई के हमें टू पीस कट करने हैं। तो यहाँ पे मैंने ये टू पीस कट किए हैं और एक पीस को मैंने यहाँ पे फोल्ड करके रखा है और दूसरे पीस को भी हमें फोल्ड करके ही रखना है। तो दोनों पीसों को फोल्ड करके रखना है और लेंथ लेनी है। तो बॉटम पार्ट से तो हम इसे फोल्ड करेंगे नहीं, इसमें पहले से लेस ऐड है तो यहाँ पे हमें लेंथ लेनी है। तो मैं ये पीस तैयार करूँगी तीस इंच का तो यहाँ पे मैंने लेंथ इकतीस इंच ली है। इकतीस इंच पे मार्क करना है और ये पीस तीस इंच का तैयार होगा। दूसरा मार्क मैंने तीस इंच पर किया है और एक्स्ट्रा फैब्रिक की तरफ से हम ये कट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने कुर्ती के लिए ये टू पीस कट किए हैं, देख लीजिए बहुत ही आसान है कुर्ती बनाना और आज मैं आपके लिए बहुत ही आसान मेथड लेकर आई हूँ Naira kurti का। तो यहाँ पे मैंने ये कटिंग की है और इसमें बाजू आप लगाना चाहती हैं तो बाजू की कटिंग भी आप इसी फैब्रिक में से कर लें। फ्रिल बाजू बहुत ही सुंदर लगेंगी इसमें से। तो यहाँ पे मैं बाजू की कटिंग करना आपको अलग से बताऊंगी, अब मैं आपको इसे सिलना बता रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने ये टॉप पीस लिया है, इसे हमें सीधी तरफ से रखना है और अब दूसरा पीस लेना है, इसे भी हम सीधी तरफ से ही रखेंगे और आर्म होल्स पर और गले पर हमें सिलाई लगानी है। तो सिलाई के लिए मैं मार्क कर रही हूँ और यदि आप इसमें बाजू ऐड करना चाहती हैं तो आर्म होल्स पर सिलाई लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ गले पर सिलाई लगाएं और फिर आप इसे सीधा करके ब्लाउज़ के अस्तर की तरह सिल लें। तो यहाँ पे मैंने मार्क किए हैं और ऐसे ही हमें सिलाई लगानी है। तो मैं ये सिलाई भी लगा रही हूँ। शुरुआत में हमने सिलाई में हाफ इंच फैब्रिक रखी है तो लास्ट तक हम हाफ इंच फैब्रिक ही रखेंगे। बराबर दूरी पर हमें ये सिलाई लगानी है, इससे फिनिशिंग भी अच्छे से आती है और, और फैब्रिक में झोल भी नहीं आता है। तो ऐसे आप पूरे में ये सिलाई लगा लें आर्म होल्स और गले पर।
तो यहाँ पे मैंने ये सिलाई लगाई है और इसमें अब हमें छोटे छोटे कट लगाने हैं। कट लगाने से फिनिशिंग भी रहती है और ये फैब्रिक अच्छे से फोल्ड हो जाती है। ध्यान रखें जब भी आप कट लगाएँ सिलाई ना कटे। तो यहाँ पे मैंने ये कट लगाए हैं और इसे हमें ऐसे सीधा करना है और गले पर और आर्म होल्स की तरफ हमें इसमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे मैं ऊपर से ये सिलाई लगा रही हूँ। तो आर्म होल्स और गले की तरफ मैंने ये सिलाई लगाई है। तो एक टॉप पीस को मैंने तैयार कर लिया है। ऐसे ही आप दूसरे पीस को भी तैयार कर लें। इस पीस को सीधी तरफ से रखना है, स्कर्ट पीस लेना है। बॉटम पार्ट से हम इसे फोल्ड नहीं करेंगे, इसमें लेस पहले से ऐड है तो इसे हम ऐसे ही रहने देंगे। टॉप पीस को सीधी तरफ से रखेंगे, इस पीस को हमें उल्टी तरफ से रखना है और ऐसे हम और फाइव इंच तक हमें इसमें प्लेट से नहीं भरनी है, सिंपल ही सिलेंगे। और दूसरी तरफ से भी फाइव इंच तक हमें इसे सिंपल ही सिलना है और जितनी भी ये फैब्रिक है इसे हम प्लेट्स भर के कवर करेंगे। तो ऐसे आप इसे पिनअप करें और सेंटर में जितनी भी फैब्रिक है इसे प्लेट्स भरकर कवर करें। तो यहाँ पे मैं इसमें प्लेट्स भर रही हूँ। तो पहले मैं फाइव इंच तक इसे सिंपल ही सिलूँगी और इसके बाद इसमें हमें छोटी छोटी प्लेट्स भरनी है। चाहे तो प्लेट्स की चौड़ाई आप अधिक भी रख सकती हैं। तो ऐसे ही आप इस पीस में प्लेट्स भरें फैब्रिक को कवर करते हुए। तो यहाँ पे मैंने ये प्लेट्स ऐड की हैं और इस पीस को सीधा करके एक सिलाई आप टॉप पीस के ऊपर भी लगा सकती हैं। तो एक पीस को मैंने तैयार कर लिया है। सेम ऐसे ही आप दूसरे पीस को भी तैयार कर लें। तो यहाँ पे मैंने दूसरे पीस को भी तैयार किया है। इस पीस को हम सीधा रखेंगे और दूसरे पीस को हमें उल्टी तरफ से रखना है। शोल्डर पे सिलाई लगानी है और मेजरमेंट के अकॉर्डिंग साइड में सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे हम मेजरमेंट रख रहे हैं, चालीस इंच ही रखेंगे। तो दोनों तरफ डेढ़ डेढ़ इंच पे मार्क करें क्योंकि डेढ़ इंच फैब्रिक हमने अधिक ऐड की है। फिर आर्म होल से हम आठ इंच पे मार्क करेंगे कमर की ड्राफ्टिंग के लिए। तो कमर हमने छत्तीस इंच रखी थी, तो यहाँ पे हम अठारह इंच पे मार्क करेंगे सेंटर में। कमर की ड्राफ्टिंग से हम मार्क करेंगे फाइव इंच पर, जहाँ से हम कुर्ती के चाक खुले रखेंगे और डेढ़ इंच पे मार्क करके ऐसे गोलाई करेंगे। यहाँ पे मेजरमेंट नहीं रखेंगे क्योंकि हमने कुर्ती में प्लेट्स भरी हैं, तो यहाँ पे हमें हिप मेजरमेंट नहीं रखना है। डेढ़ इंच पे मार्क करके ऐसी लाइन ड्रॉ करनी है। पहले हम शोल्डर पे सिलाई लगाएंगे, इसके बाद मेजरमेंट के अकॉर्डिंग दोनों साइड में सिलाई लगानी है।
तो यहाँ पे हमने ये सिलाई लगाई है। इसके बाद हम चाक फोल्ड करेंगे। तो चाक फोल्ड करना हम बॉटम पार्ट से शुरू करेंगे। डेढ़ इंच फैब्रिक हमने अधिक ऐड की थी तो डेढ़ इंच फैब्रिक हम डबल फोल्ड में रखेंगे। तो इस तरह से हम चाक फोल्ड करेंगे। जैसे मैं एक तरफ के चाक फोल्ड कर रही हूँ, इस तरह आप दूसरी तरफ के भी चाक फोल्ड कर लें। तो यहाँ पे मैंने दोनों तरफ के चाक फोल्ड किए हैं। कुर्ती हमारी कंप्लीट हो गई है। एक बार मैं आपको रख के दिखा रही हूँ। और यदि फ्रेंड्स आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत।